हेलो दोस्तों, आप सभी को मैं नमस्कार। आप सभी का retail smart investor YouTube channel पर स्वागत है। दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे बजाज फिनसर्व लिमिटेड के बारे में, जो कि 8938 रुपीस पर क्लोजिंग देता हुआ देखने को मिला है। दोस्तों, आज 20 जनवरी है और आज बजाज फिनसर्विस अपने क्वार्टर थ्री के रिजल्ट के साथ हम निवेशकों के सामने आई है। तो आज इस पूरे वीडियो में दोस्तों हम लोग इसके जो क्वार्टर थ्री के रिजल्ट आए हैं उस पर चर्चा करेंगे और इसके रिजल्ट मजबूत आए हैं या खराब आए हैं इसको हम लोग ढूंढने की कोशिश करेंगे और इसके अनुसार इसके आने वाले दिनों में शेयर भाव किस प्रकार से बदल सकते हैं उस पर भी चर्चा करेंगे। लेकिन दोस्तों, इस वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं चाहूंगा कि अगर आप मेरे चैनल पर फर्स्ट टाइम आए हो तो आप मेरे चैनल को फटाफट सब्सक्राइब कर लें। मैं लगातार आपके लिए मजबूत फंडामेंटल वाली कंपनियों के प्री Result Analysis भी लेकर के आ रहा हूं और रिजल्ट आने के बाद पोस्ट Result Analysis भी लेकर के आता रहता हूं। और मुझे उम्मीद है कि आपको मेरा ये वीडियो सारा पसंद अभी आ रहा होगा। तो अब आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर ही लिया है तो हम लोग दोस्तों आगे बढ़ते हैं और इसके जो चार्ट हैं उसको समझने की कोशिश करते हैं कि बजाज फिनसर्व के चार्ट से हम लोगों को क्या देखने को मिल रहा है, क्या समझने को मिल रहा है। तो दोस्तों हम लोग यहाँ पर देख रहे हैं कि जो बजाज फिनसर्व का शेयर था, लॉकडाउन के बाद इसमें भारी बिकवाली देखने को मिली और ये निचले स्तर पर कंसोलिडेट किया। उसके बाद इसमें हम लोगों ने तेजी देखी, फिर इस काफी दिनों तक ये कंसोलिडेट किया, फिर इसमें करेक्शन आया, फिर काफी दिनों तक कंसोलिडेट किया, उसके बाद इसमें भारी तेजी हम लोगों ने बनते हुए देखी और वर्तमान में ये दोस्तों ये कंसोलिडेट कर रहा है। और दोस्तों अगर हम लोग बात करें कि आज किस रेट पर ये बंद हुआ है तो ये देखिए आठ हजार नौ सौ अड़तीस रुपये पर क्लोजिंग दिया है और ये अपने उच्चतम स्तर यानी कि नौ हजार चार सौ साठ का इसने हाल में ही उच्चतम स्तर लगाया था। उसके बाद इस स्टॉक में लगातार हम लोग गिरावट देख रहे थे, करेक्शन देख रहे थे और कल ही इसने तगड़ा बाउंस बैक दिया था। लेकिन आज चूंकि इसके रिजल्ट मार्केट क्लोज होने के बाद आए हैं तो हम लोग इसके जो रिजल्ट हैं वो कैसे रहे हैं उसको समझने के बाद ही हम लोग इस के चार्ट पर प्रतिक्रिया व्यक्त कर सकते हैं कि कल जब मार्केट खुलेगा तो बाजार इस पर किस प्रकार का रिएक्शन दे सकता है। इसको हम लोग इसके रिजल्ट को एनालाइज करने के बाद ही समझ पाएंगे। और दोस्तों, स्क्रीन पर हम लोगों ने बजाज फिनसर्व के रिजल्ट को डाउनलोड कर लिया है बीएसई के वेबसाइट से। अब हम लोग इसके रिजल्ट को एनालाइज करेंगे और सबसे पहले हम लोग इसके क्वार्टर ऑन क्वार्टर रिजल्ट को मिलाएंगे, फिर हम लोग इनके ईयरली बेसिस पर जो है क्वार्टर ऑन क्वार्टर रिजल्ट को मिलाएंगे, फिर नाइन मंथ इंडेड पीरियड पर भी इसके रिजल्ट को मिलान करेंगे। उसके बाद हम लोग अपने स्तर पर retail smart investor के नाते ये समझने की कोशिश करेंगे कि बजाज फिनसर्विस के रिजल्ट कैसे हुए हैं। तो यहाँ पर देखिए दोस्तों, जो इनके सितंबर क्वार्टर के रिजल्ट थे उसमें इनके जो टोटल इनकम थे ये पंद्रह हजार इक्यावन करोड़ देखने को मिल रहे हैं, जो कि इस बार ये बढ़ करके पंद्रह हजार नौ सौ साठ करोड़ होता हुआ देखने को मिल रहा है। तो इनके quarter on quarter total revenue में हम लोगों को तकरीबन एक परसेंट का जंप देखने को मिल रहा है। अब आइए दोस्तों, हम लोग इसके लास्ट ईयर क्वार्टर थ्री के रेवेन्यू से मिलान करें तो लास्ट ईयर ये चौदह हजार पाँच सौ साठ करोड़ का रेवेन्यू रिपोर्ट की थी, जो कि इस बार तकरीबन इसमें दस परसेंट का ग्रोथ हम लोग को देखने को मिला। तो हम लोग ईयर ऑन ईयर बेसिस पर इनके टोटल रेवेन्यू में दस परसेंट का तगड़ा ग्रोथ देख रहे हैं। अब आइए दोस्तों, हम लोग नाइन मंथ इंडेड पीरियड में भी इनके रेवेन्यू का मिलान करें तो यहाँ पर देख रहे हैं दोस्तों कि इस बार इनके जो nine month ended total revenue है वो पैंतालीस हजार दो सौ चार करोड़ देखने को मिल रहे हैं, जो कि लास्ट ईयर ये इकतालीस हजार संतावन करोड़ देखने को मिल रहा था। तो इनके last year nine month ended result के हिसाब से इनके रेवेन्यू में हम लोगों को दस परसेंट का तगड़ा जंप देखने को मिल रहा है। तो अभी तक दोस्तों हम लोगों ने पाया कि बजाज फिनसर्व के जो रेवेन्यू रहे हैं क्वार्टर ऑन क्वार्टर एक परसेंट से बढ़ते हुए हम लोगों ने देखे और ईयर ऑन ईयर दस परसेंट से बढ़ते हुए देखे और नाइन मंथ इंडेड से हम लोग दस परसेंट से बढ़ते हुए देखे। तो हम लोग कह सकते हैं कि जो कोरोना का इम्पैक्ट है बजाज फिनसर्व के रेवेन्यू में हम लोगों को देखने को नहीं मिल रहा है, इसमें हम लोग ग्रोथ देख पा रहे हैं। अब आइए दोस्तों, सेम पीरियड में हम लोग इसके जो नेट प्रॉफिट रहे हैं उसका भी मिलान कर लेते हैं कि इनके नेट प्रॉफिट कैसे देखने को मिल रहे हैं। तो यहाँ पर हम लोगों को profit for the period column में चलना पड़ेगा। तो यहाँ पर हम लोग देख रहे हैं कि ये सितंबर क्वार्टर में नौ सौ छियासी करोड़ का नेट प्रॉफिट रिपोर्ट की थी, जो कि ये थर्ड क्वार्टर में बढ़ करके बारह सौ नब्बे करोड़ देखने को मिल रहा है। तो इनके जो नेट प्रॉफिट हैं उसमें हम लोगों को इकतीस परसेंट का तगड़ा जंप देखने को मिल रहा है। ये काफी बड़ा ग्रोथ है दोस्तों इनके नेट प्रॉफिट में। और अगर हम लोग इनके लास्ट ईयर दिसंबर क्वार्टर से यानी क्वार्टर थ्री से मिलान करें तो लास्ट ईयर ये ग्यारह सौ पच्चीस करोड़ का नेट प्रॉफिट की थी, जो कि इस बार ये बढ़ करके बारह सौ नब्बे करोड़ होता हुआ देखने को मिला है। तो इसमें ईयर ऑन ईयर बेसिस पर पंद्रह परसेंट का तगड़ा जंप देखने को मिल रहा है। अब आइए दोस्तों half nine month ended period में भी इनके प्रॉफिट का मिलान कर लेते हैं। तो यहाँ पर हम लोग देख रहे हैं नाइन मंथ इंडेड पीरियड में इनका जो नेट प्रॉफिट है चौंतीस सौ इक्यानवे करोड़ देखने को मिल रहा है, जो कि लास्ट ईयर सेम पीरियड में इकतीस सौ चौहत्तर करोड़ देखने को मिल रहा था। तो इनके जो नाइन मंथ इंडेड पीरियड में अगर इनके नेट प्रॉफिट को देखें तो इसमें तकरीबन दस परसेंट का ग्रोथ देखने को मिल रहा है। तो इस प्रकार से दोस्तों हम लोग देख रहे हैं कि बजाज फिनसर्व के जो रिजल्ट रहे हैं, इनके सेल्स और नेट प्रॉफिट न केवल क्वार्टर ऑन क्वार्टर बल्कि ईयर ऑन ईयर भी नाइन मंथ इंडेड रिजल्ट के आधार पर भी हम लोग ये देख पा रहे हैं कि इनके जो ग्रोथ हैं वो काफ़ी अच्छे रहे हैं, नेट प्रॉफिट के ग्रोथ तो और भी ज़बरदस्त देखने को मिले हैं। तो हम लोग कुल मिला के कह सकते हैं कि बजाज फिनसर्व के जो रिजल्ट आए हैं क्वार्टर थ्री के, वो काफ़ी शानदार देखने को मिल रहे हैं। तो अब दोस्तों, अब इसके चार्ट पर हम लोग वापस आते हैं और इसको फिर से समझने की कोशिश करते हैं कि जब अब बजाज फिनसर्व के जो रिजल्ट आए हैं, इतने खराब माहौल में भी, कोरोना के लॉकडाउन के बावजूद इनके जो रिजल्ट आ रहे हैं वो काफ़ी शानदार देखने को मिल रहे हैं। तो कहीं ना कहीं हम लोग ये मान के चलेंगे कि बाजार इनके रिजल्ट को जो ऑनर करेगा और ये शेयर जो है अभी जिन स्तरों पर है उससे इसमें काफ़ी उछाल देखने को मिल सकता है आने वाले दिनों में। लेकिन दोस्तों ये हम लोगों का अनुमान है कि बाजार इसके रिजल्ट को देख करके उछाल दिखा सकता है, लेकिन अभी बाजार काफी उच्चतम स्तरों पर चल रहा है और इसमें कभी भी बिकवाली हावी हो सकती है। लेकिन उसके बावजूद मैं ये कहना चाहूँगा कि अगर मेरा व्यू देखा जाए तो मैं कहूँगा कि बजाज फिनसर्व के रिजल्ट जो हैं बेहद ही शानदार देखने को मिले हैं और इसमें जो है हम लोग आने वाले दिनों में काफ़ी तेजी बनता हुआ देख पाएंगे, ऐसा हम लोग पूरे विश्वास के साथ कह सकते हैं। लेकिन दोस्तों किसी भी ट्रेड पोजीशन और इन्वेस्टमेंट पोजीशन लेने से पहले मैं चाहूँगा कि आप खुद का एनालिसिस जरूर कर लें, आप मेरे बातों पर न जाएं या नहीं तो अपने फाइनेंशियल एडवाइजर की सलाह जरूर लें, उसके बाद ही इस शेयर में निवेश का मन आप बनाएं तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। दोस्तों हमने तो अपना व्यू रख दिया, आप अपना खुद का व्यू बनाएं। और दोस्तों अभी तक आपने मेरे वीडियो को वॉच किया, इसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। और मुझे उम्मीद है कि अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया होगा तो अभी तक आप इसे लाइक जरूर कर चुके होंगे और आप मेरे नेक्स्ट वीडियो का इंतजार करेंगे दोस्तों। तब तक के लिए आप सभी को मेरा नमस्कार।